नमस्कार दोस्तों, मैं करुणा laxminarayan परिवार में आप सभी का अभिनंदन करती हूँ। आज है वैशाख शुक्ल तृतीया, जिसको अक्षय तृतीया भी कहते हैं। आज श्री परशुराम जी का जन्मोत्सव है। मनाते हैं उनका जन्म दिवस उनके जीवन की अचरज भरी कहानी के साथ। जानते हैं परशुराम जी कौन थे। इनके जन्म समय की अगर बात करें तो माथुर चतुर्वेदी ब्राह्मणों के इतिहास लेखक श्री बाल मुकुंद चतुर्वेदी के अनुसार विष्णु के छठे आवेश अवतार भगवान परशुराम जी का जन्म सतयुग और त्रेता के संधि काल में वैशाख शुक्ल तृतीया के दिन रात्रि के प्रथम पहर प्रदोष काल में हुआ था। बात करें परशुराम के गुरु की तो श्री परशुराम को शास्त्रों की शिक्षा दादा ऋचिक, पिता जमदग्नि तथा शस्त्र चलाने की शिक्षा अपने पिता के मामा राजश्री विश्वामित्र और भगवान शंकर से प्राप्त हुई। परशुराम योग, वेद और नीति में पारंगत हैं। ब्रह्मास्त्र समेत विभिन्न दिव्य शास्त्रों के संचालन में भी वे पारंगत हैं। उन्होंने महर्षि विश्वामित्र एवं ऋचिक के आश्रम में शिक्षा प्राप्त की। परशुराम जी के शिष्य कौन-कौन हैं? तो त्रेता युग से द्वापर युग तक परशुराम जी ने लाखों शिष्यों को शिक्षित किया। महाभारत काल के वीर योद्धाओं भीष्म, द्रोणाचार्य और कर्ण को अस्त्र शस्त्रों की शिक्षा देने वाले गुरु, शस्त्र एवं शास्त्र के धनी ऋषि परशुराम जी का जीवन संघर्ष और विवादों से भरा हुआ रहा है। माता का सिर काट देने वाली कथा के बारे में लगभग सभी को पता है। परशुराम जी के चार बड़े भाई थे। एक दिन जब सभी पुत्र फल लेने के लिए वन चले गए, तब परशुराम जी की माता रेणुका स्नान करने गई। जिस समय वे स्नान करके आश्रम को लौट रही थीं, उन्होंने गंधर्व राज चित्रकेतु, जिसको चित्ररथ भी बोला जाता है, को जल विहार करते देखा। यह देखकर उनके मन में विकार उत्पन्न हो गया और वे खुद को रोक नहीं पाई। महर्षि जमदग्नि ने जब इस बात को जान लिया तो उन्होंने उनके उद्धार हेतु अपने चारों पुत्रों को बुलाया और उनसे उनका वध करने के लिए कहा। लेकिन चारों पुत्र मातृ मोह के वश में ऐसा नहीं कर पाए। तब मुनि ने उन्हें श्राप दे दिया और उनकी विचार शक्ति नष्ट हो गई। फिर वहाँ परशुराम आए और तब जमदग्नि ने उनसे यह कार्य करने के लिए कहा।
परशुराम जल्द ही संपूर्ण कहानी को समझ गए और उन्होंने पिता का आदेश मानकर तुरंत अपनी माँ का वध कर दिया। उन्होंने उनका सर धड़ से अलग कर दिया। यह देख महर्षि जमदग्नि प्रसन्न हुए और उन्होंने परशुराम को वर मांगने के लिए कहा। तब परशुराम ने अपने पिता से माता रेणुका को पुनः जीवित करने का वरदान मांगा और इसके साथ ही साथ चारों भाइयों की विचार शक्ति जो नष्ट हो गई थी उन्हें पुनः मांगा। साथ ही उन्होंने कहा कि इस घटना की स्मृति उनके किसी भी भाई को ना रहे। इसके साथ ही साथ वे हमेशा अजय रहें, इसका वरदान भी उन्होंने अपने पिता महर्षि जमदग्नि से मांगा। महर्षि जमदग्नि ने उनकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर दिया। उनके जीवन की एक और बड़ी घटना है हैवंशी राजाओं से युद्ध, जिसको हम कहते हैं क्षत्रियों से विहीन किया। उन्होंने संपूर्ण धरती को 21 बार क्षत्रियों से विहीन किया। ये धारणा एक तरह से गलत है। भृगु क्षेत्र के शोधकर्ता साहित्यकार शिव कुमार सिंह का मानना है कि जिन राजाओं से इनका युद्ध हुआ उनमें से राजा सहस्त्रार्जुन इनके सगे मौसा थे, जिनके साथ इनके पिता जमदग्नि ऋषि कई बातों को लेकर विवाद में थे, जिसके दो बड़े कारण थे। पहला कारण तो कामधेनु थी और दूसरा इनकी माता रेणुका। एक समय सहस्त्रबाहु के पुत्रों ने जमदग्नि के आश्रम की कामधेनु गाय को लेने तथा परशुराम से बदला लेने की भावना से परशुराम के पिता का वध कर दिया। परशुराम की मां रेणुका अपने पति की हत्या से विचलित होकर चित्रांगनी में प्रविष्ट हो गईं। इस घोर घटना ने परशुराम जी को क्रोधित कर दिया और उन्होंने संकल्प लिया कि मैं संपूर्ण हे वंश का नाश कर दूंगा। इसी कसम के तहत उन्होंने इस वंश के लोगों से 36 बार युद्ध किया और समूल वंश का नाश कर दिया। इसके अंदर ये भी मैं बताना चाहूँगी कि उन्होंने जिन क्षत्रियों से युद्ध किया था वे सभी किशोर थे, यानी कि युवा थे। जिन किशोरों की दाढ़ी मूछ नहीं होती थी उन क्षत्रियों से परशुराम जी युद्ध नहीं करते थे, उनको बालक मानकर छोड़ दिया जाता था। चारों युग में परशुराम। सतयुग में जब एक बार गणेश जी ने परशुराम को शिव दर्शन से रोक लिया तो रुष्ट परशुराम जी ने उन पर परशु से प्रहार कर दिया। परशु उन्हें भगवान शिव ने ही उपहार स्वरूप दिया था।
जिससे गणेश का एक दांत नष्ट हो गया और वे एक दंत कहलाए। त्रेता युग में जनक, दशरथ आदि राजाओं का उन्होंने समुचित सम्मान किया। सीता स्वयंवर में श्री राम का अभिनंदन किया। द्वापर में उन्होंने कौरव सभा में कृष्ण जी का समर्थन किया और इससे पहले उन्होंने श्री कृष्ण को सुदर्शन चक्र उपलब्ध करवाया। द्वापर में उन्होंने ही असत्य वाचन करने के दंड स्वरूप कर्ण की सारी विद्या विस्मित हो जाने का श्राप दिया था। उन्होंने भीष्म, द्रोण व कर्ण को शास्त्र विद्या प्रदान की थी। इस तरह परशुराम जी के अनेक किस्से प्रचलित हैं, जिनका एक वीडियो में समाहित कर पाना लगभग संभव नहीं है। चिरंजीवी हैं परशुराम जी। कठिन तप से प्रसन्न हो भगवान विष्णु ने उन्हें कल्प के अंत तक तपस्यारत भूलोक पर रहने का वरदान दिया। भगवान परशुराम किसी समाज विशेष के आदर्श नहीं हैं, वे संपूर्ण हिंदू समाज के हैं और वे चिरंजीवी हैं। उन्हें राम के काल में भी देखा गया था और कृष्ण के काल में भी। उन्होंने ही भगवान श्री कृष्ण को सुदर्शन भी उपलब्ध कराया था। कहते हैं कि वे कलिकाल के अंत में उपस्थित होंगे। ऐसा माना जाता है कि वे कल्प के अंत तक धरती पर ही तपस्यारत रहेंगे। पौराणिक कथाओं में वर्णित है कि महेंद्रगिरी पर्वत भगवान परशुराम की तप की जगह है और अंततः वह उसी पर्वत पर कल्पांत तक के लिए तपस्यारत होने के लिए चले गए हैं। आवश्यकता पड़ने पर वे पुनः प्रकट होंगे। तो आज उन्हीं परशुराम जी का जन्मोत्सव है। उनके जन्मदिन पर हमने उनको याद करके एक श्रद्धांजलि अर्पित की है। आपको वीडियो अच्छी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको भी इसके अतिरिक्त अगर परशुराम जी के विषय में कोई कथा का ज्ञान है तो हमसे शेयर ज़रूर करें। इसी तरह की और कथा वाचन करने के लिए laxminarayan परिवार का हिस्सा ज़रूर बने। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय श्री हरि।